सो गाइस एक बहुत बड़ा पैकेज आया है हमारे पास और I know कि इसके अंदर बहुत ही ज़्यादा स्पेशल चीज़ है। थंबनेल और टाइटल से तो आपको पता ही चल गया होगा, लेकिन लेट्स सी भाई क्या है और क्या स्पेशलिटी है इस फोन के अंदर, सारी चीज़ें जानने वाले हैं। सो पहले तो मैं इस बॉक्स को ओपन कर दूं। एंटमैन। सो गाइस ये एक बहुत ही ज्यादा स्पेशल बॉक्स है। ये एक स्मार्टफोन है इन्फिनिक्स की तरफ से आने वाला, इन्फिनिक्स का zero five G two thousand twenty three, लेकिन फुल मार्वल के साथ में कोलैबोरेशन कर लिया गया है। Again Ant-Man and the Wasp Quantumania के साथ में मिलकर हम इस फोन के बारे में आपको बताने वाले हैं। चलो देखते हैं कौन सा स्पेशल फोन है, क्या क्या चीजें हैं इसके अंदर, सारी चीजें जानने वाले हैं। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is a special box of the Infinix Zero 5G 2023. So let's begin. Power to change the future. कुछ कार्ड्स देखने को मिल रहे हैं, कैसी का स्कोर है यहाँ पर, उसके बाद कैंग का स्कोर है। ओके सो भाई इससे आप कार्ड के थ्रू कुछ खेल सकते हो। वैसे कैंग के बारे में जिसको नहीं पता, ये किलर आदमी है, समझ लो विलन यही होने वाला है, ऐसा पक्का समझ लो भाई। क्यों मालूम है? क्योंकि अभी कैंग डायनेस्टी सेटअप ही कर रहा है मार्वल वाला। लेट्स सी क्या होता है। ओके, उसके बाद हमको यहाँ पर एक बॉटल देखने को मिलती है। This is not just normal bottle, I think ये कॉफी वगैरह रखने के लिए है। इधर पे पूरी मार्वल की ब्रांडिंग है एंड इन्फिनिक्स की भी ब्रांडिंग है, वो भी एच्ड है, सो इसको निकाल नहीं सकते। और यहाँ पर ये मार्वल का हमको कोस्टर भी देखने को मिलता है। This is not a coaster I guess, is it magnet? So देख लो गाइस, आपके फ्रिज के लिए है। अगर आपको कैंग बहुत ज्यादा पसंद है, कैंग की डायनेस्टी पसंद है, तो आप लोग अपने फ्रिज पे चिपका के शो ऑफ कर सकते हो कैंग का। और ये है हमारा मेन स्मार्टफोन। काफी ज्यादा स्पेशल बॉक्स दिख रहा है, यहाँ पर कैंग की फोटो बनी हुई है। Infinix zero five G two thousand twenty three turbo. So this is a turbo edition. Let's open this Ant-Man and the Wasp Quantumania. Okay, फिर इसके बाद जब ये बाहर आता है स्लीव, स्लीव के अंदर आपको ये देखने को मिलता है मेन फोन। और जब आप परचेस करोगे तो आपको शायद से यही देखने को मिलेगा, और अगर आप स्पेशल एडिशन वाला परचेस करोगे तो विद दिस स्लीव आपको देखने को मिलेगा। क्या ही प्रीमियम पैकेजिंग करी है भाई इस बार इन्फिनिक्स वालों ने, वेरी नाइस यार, मतलब एक्सट्रीमली प्रीमियम है पूरा। इधर पे आपको कार्बन फाइबर का फील देने के लिए इधर पे वो किया गया, और जो टेक्स्ट वगैरह है भाई एकदम it feels very premium. High res audio का सपोर्ट है। डायमेंसिटी 1080 प्रोसेसर है। ये सेम प्रोसेसर हमको रियलमी के फोन में देखने को मिल जाता है, जो कर्व वाला रियलमी का फोन है, Realme 10 Pro Plus and Redmi का नोट 12 प्रो और 12 प्रो प्लस के अंदर भी देखने को मिलता है। इस साइड में कुछ डिटेल है, पीछे के साइड में भी कुछ डिटेल है। यूनिक कर्व डिजाइन है। उसके बाद एट जीबी रैम है, two fifty six GB internal storage है, लेकिन आप जो रैम है उसको अप टू थर्टीन जीबी तक बढ़ा सकते हो, जो वर्चुअल रैम बढ़ाते हो वो। उसके बाद वन ट्वेंटी हर्ट्ज का आपको स्क्रीन देखने को मिलता है फुल एच डी रेजोल्यूशन के साथ में। और ये screen I think LCD screen है, बट लेट्स सी। 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिलती है, एनएफसी का सपोर्ट देखने को मिलता है, 50 एमपी का Triple Camera सेटअप देखने को मिलता है। भाई स्पेक्स तो बहुत ही ज्यादा नेक्स्ट लेवल लग रहे हैं। लेट्स ओपन दिस. इसके जो एमआरपी है वो पच्चीस हजार है, बट पच्चीस हजार में ये फोन लॉन्च नहीं होगा, I am quite sure. इस फोन की कीमत होगी, बता दूं बता दूं अभी नहीं, थोड़ा सा रुको फिर बताता हूँ।
ओके तो ये लास्ट ईयर के जैसा ही है वीगन लेदर वाला ऑरेंज कलर में। And it looks and feels very very premium यार। मतलब जो लास्ट ईयर का ऑरेंज वाला सेम फोन था Infinix Zero 5G but with some improvement अभी यहाँ पर हमको देखने को मिल रहा है। बैक में हल्का सा कर्व डिजाइन देखने को मिल रहा है और ये वीगन लेदर है and it feels very very premium यार। बहुत ही मस्त सॉफ्ट सा टेक्सचर है, सपल सा टेक्सचर है। बाकी बॉक्स के अंदर देखते हैं क्या क्या है। मोस्टली तो वही होगा, हमारा normal USB type A to type C cable है एंड यहाँ पर हमको 33 वॉट का फास्ट चार्जर देखने को मिलता है। कुछ पेपर वर्क्स है, एक्स वन का डॉलर किया हुआ है इधर पे और इधर एक सिम कार्ड का ट्रे देखने को मिलता है। एंड उसके अंदर जाएंगे तो हमको यहाँ पर एक नॉर्मल टीपीयू सिलिकॉन केस देखने को मिल रहा है। इस बार स्क्रीन गार्ड देखने को नहीं मिला, तो इस बार स्क्रीन गार्ड इन लोगों ने प्री अप्लाई करके दिया है, जो कि काफी अच्छी चीज लगी मुझे, क्योंकि वो स्क्रीन गार्ड लगाना इज अ बिग सरदर्द यार भाई। इवन कवर लगाने के बाद भी मतलब उसकी जो ब्यूटी है वो कम नहीं हो रही है। इवन तो ये ऑरेंज कलर में है बट काफी प्रीमियम सा लग रहा है। बाय द वे गाइस, अगर आपको ये प्रोडक्ट चेकआउट करना है तो इधर जो व्यू प्रोडक्ट का ऑप्शन आपको दिख रहा है इसके ऊपर आप टैप करके जाकर चेकआउट कर सकते हो। क्विकली अगर मैं आपको इसका फिजिकल ओवरव्यू दूं तो बॉटम साइड की बात करता हूं तो यहाँ पर सबसे पहले आप लोग देख रहे हो स्पीकर ग्रिल है, यूएसबी टाइप सी पोर्ट है, प्राइमरी माइक्रोफोन होल है, three point five M headphone jack है, वेरी नाइस। इस साइड की बात करूँ तो यहाँ पर हमको पावर बटन देखने को मिलता है, उसी के अंदर फिंगरप्रिंट स्कैनर भी है आई थिंक। उसके ऊपर में हमको यहाँ पर वॉल्यूम रॉकर देखने को मिलता है। टॉप साइड की बात करूँ तो भाई यहाँ पर हमको एक सेकेंडरी नॉइस कैंसलेशन माइक्रोफोन देखने को मिल जाता है। ये साइड में हमको एक यहाँ पर सिम कार्ड का ट्रे देखने को मिलता है। ओके, सो ये एक प्रॉपर ट्रिपल स्लॉट है, दैट मींस आप दो सिम कार्ड इधर पे लगा सकते हो एंड एक डेडिकेटेड एसडी कार्ड लगाने की जगह है यहाँ पर। इसके अंदर ऑलरेडी 256 जीबी स्टोरेज है तो काफी सही है। बैक साइड की बात करूँ तो यहाँ पर हमको Triple Camera सेटअप देखने को मिलता है, बट ये Triple Camera सिर्फ नाम का है गाइस। मेन कैमरा 50 मेगापिक्सल का है, उसके बाद दो दो मेगापिक्सल के कैमरा है इमोशनल सपोर्ट के लिए। उसके बाद यहाँ पर फ्लैश लाइट देखने को मिलती है, क्वाड एलईडी फ्लैश है, इधर जीरो की ब्रांडिंग देखने को मिलती है, इन्फिनिक्स का नाम ही नहीं है यहाँ पर। तो it looks very nice actually. Front side की बात करूँ तो भाई जो चिन है वो थोड़ी सी बड़ी है definitely. Okay guys, so phone हो चुका है ऑन। तो Infinix if you are watching this please जो डिफॉल्ट जेस्चर है अगर मैं स्वाइप डाउन करूँ तो ये सर्च नहीं आना चाहिए यहाँ पर, इधर पे नोटिफिकेशन का ऑप्शन आना चाहिए, क्योंकि जितने मैंने पहचान में है जिसने इन्फिनिक्स लिया है सब अंदर जाके उसको चेंज कर देते हैं। बाकी बात करूँ अगर डिस्प्ले की तो ये एक टेन एटी पी स्क्रीन है, वो भी एलसीडी स्क्रीन है। जो ब्राइटनेस वगैरह है वो मेरे को काफी सफिशिएंट लग रही है। धूप में देखो गाइस कुछ इस तरह का दिखता है। एक्चुअली देखा जाए तो बुरा नहीं है एलसीडी स्क्रीन की क्वालिटी, जैसे आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो काफी अच्छी क्वालिटी का डिस्प्ले है ऑनेस्टली बोलूँ तो। बट यार एक ओलेड जो डिस्प्ले है उसका अलग ही जलवा होता है भाई, उसका कोई हाथ नहीं पकड़ सकता कितना भी अच्छा एलसीडी हो। लेकिन ये अच्छी क्वालिटी का एलसीडी स्क्रीन है भाई, आपको मतलब कलर सैचुरेशन सारी चीज़ें काफ़ी अच्छी है और ओवर सैचुरेटेड कोई चीज़ नहीं लगी मेरे को यहाँ पर। बाकी स्पीकर्स की बात करूँ तो उसके अंदर स्टीरियो स्पीकर्स देखने को मिलता है। ओ तो इसके अंदर स्टीरियो स्पीकर नहीं देखने को मिल रहा है, इसके अंदर हमको सिंगल बॉटम फायरिंग स्पीकर देखने को मिल रहा है। That is very weird.
स्पीकर काफ़ी लाउड है, अच्छी क्वालिटी का भी है, लेकिन अब देखो ये फ़ोन के अंदर एमोलेड डिस्प्ले नहीं है तो स्टीरियो स्पीकर तो होना ही चाहिए था, वो चीज़ यहाँ पर मिसिंग लग रही है मेरे को। इधर साइड में हमको फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलता है और फिंगरप्रिंट स्कैनर की स्पीड जैसे आप लोग देख रहे हो, टच करते तुरंत खुल जाता है, टच करते तुरंत खुल जाता है। फेस अनलॉक की बात करूँ तो इवन फेस अनलॉक भी काफ़ी ज़्यादा फास्ट, काफ़ी ज़्यादा क्विक है, तो मेरे को काफ़ी सही लगा गाइज। सिक्योरिटी के मामले भी मस्त है। बाय the way guys, इसके अंदर आई थिंक दोनों साइड फ्लैश है, यहाँ पर भी देखो चाहिए चार फ्लैश जल रहे हैं, फ्रंट में भी फ्लैश हमको देखने को मिल जाता है। नेटवर्क वगैरह मैंने चेक किया, जैसे आप लोग देख रहे हो यहाँ पर फोर जी चल रहा है easily, V O L T, V O WiFi दोनों भी चल जाता है। बाकी फोर जी प्लस का भी सिग्नल यहाँ पर देखने को मिल जाता है। यहाँ पर वीओ वाईफाई तो आप देख ही रहे हो, यहाँ पर दिख रहा है। और जैसे मैं अगर समझ लो वाईफाई बंद करता हूँ तो V O L T four G plus दोनों आ जाता है फटाक से। तो ये सारी चीजें सॉर्टेड है। मैंने कॉल वगैरह करके भी देखा, कॉल वगैरह काफी अच्छे से, ईयरपीस की साउंड वगैरह भी अच्छी है, कॉल माइक का पिकअप भी अच्छा है। स्पीकर पे करके बात करो तो सामने वाले को आवाज थोड़ी स्लो जाती है, तो थोड़ा सा आपको शायद स्पीकर पे करके आप बात करोगे ना, स्पेशली बंद कमरे में थोड़ा सा आपको तेज बात करना पड़े। बट नॉर्मल आप बात कर रहे हो ना ईयरपीस से या फिर ऐसा कुछ, तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई। मतलब कॉल क्वालिटी में ऐसा कोई मेरे को मेजर इशू देखने को नहीं मिला। और सबसे बड़ी चीज, ये जो डायलर देखने को मिलता है इसके अंदर बिना कोई भी आवाज के, मतलब देखो रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गई, कुछ भी आवाज़ नहीं आई गूगल आंटी की, तो भाई आप कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो बिना कोई मगजमारी के इस प्राइस में, जो मुझे काफ़ी अच्छा लगा भाई। अब ये फीचर हो गया है। वाइड वाइन एल वन का भी सर्टिफिकेशन हमको देखने को मिलता है, जैसे आप लोग देख रहे हो, तो ये भी चीज़ सॉर्टेड है। यहाँ पर आप मल्टीमीडिया एच डी में कंज्यूम कर सकते हो। बाकी बैटरी की बात करूँ तो फाइव थाउजेंड एम एच की बैटरी है, थर्टी थ्री वॉट की फास्ट चार्जिंग है एंड बैटरी लाइफ जब से मैं यूज कर रहा हूँ तब से मेरे को काफी अच्छी लगी, काफी एफिशिएंट प्रोसेसर है, तो बैटरी लाइफ आपको अच्छी देखने को मिल ही जाएगी, तो उसमें टेंशन लेने की जरूरत है नहीं। बाकी बात करूँ कैमरा की तो पचास मेगापिक्सल का मेन कैमरा है और दो कैमरा ऐसे ही दिए हुए सामने हमको एक सोलह मेगापिक्सल का सेल्फी शूटर देखने को मिलता है। एंड ये इसका एक स्ट्रॉन्ग पॉइंट नहीं मैं बोलूंगा, मैं आपको पहले फोटोज दिखाता हूँ फिर मैं आपको समझाता हूँ मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। पहले देखो, मैं अगर डे लाइट में फोटो दिखाऊं तो जैसे आप लोग देख रहे हो तो इधर पे फोकस नहीं किया, लेकिन यहाँ पर जैसे आप लोग देख रहे हो तो थोड़ा सा ज्यादा शार्प है और थोड़ा सा ओवर सैचुरेटेड है, लेकिन जैसे आप लोग देख रहे हो फोटो की क्वालिटी इज गुड इनफ, मतलब ऐसा खराब नहीं है लेकिन अच्छा भी नहीं है भाई। बीस हजार रुपए का फोन है, इस प्राइस में मैंने थोड़ा सा ज्यादा बेटर एक्सपेक्ट किया था, तो उतना खास मजा नहीं आया टू बी ऑनेस्ट मुझे। देखो आप लोग शार्प है, ठीक ठाक है, मतलब ठीक ठाक है ऐसा मैं बोलूंगा। ये तो फोटो एकदम बेकार है, लेकिन ये फोटो देखो डिसेंट है, मतलब ऐसा बुरी नहीं है, आपका काम चल जाएगा मैं ऐसा बोलूंगा। जैसे आप लोग ये फोटो देख लो, camera is not the strong suit of this phone, लेकिन आपका जो बेसिक चीज है, बेसिक टास्क है, उसमें आपको कोई शिकायत नहीं आएगी। इवन आप पोर्ट्रेट फोटोज वगैरह भी ले सकते हो छोटी मोटी, आपको ऐसा कोई बड़ी मेजर इशू यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा, तो ऐसा बुरा नहीं है ऑनेस्टली बोलूँ तो। इवन फ्रंट फेसिंग कैमरा जो है वो सरप्राइजिंगली मेरे को रियर कैमरे से ज्यादा अच्छा लगा, जैसे आप लोग देख रहे हो काफी शार्प है और जो स्किन टोन्स वगैरह वो भी नेचुरल आता है। अभी ये पोर्ट्रेट मोड में तो पूरा स्किन में ब्यूटिफिकेशन आता है, लेकिन नॉन पोर्ट्रेट मोड फोटो एकदम मतलब नेचुरल अच्छा फोटो लेता है भाई। मेरे को तो रियर कैमरे से ज्यादा अच्छा इसका फ्रंट कैमरा लगा। बाकी ये कुछ वीडियोस भी गाइस आप लोग देख लो।
ये वीडियो 4K 30 FPS में शूट हो रहा है। ये वीडियो 1080p 30 FPS में शूट हो रही है।
ये वीडियो फ़ोन के फ्रंट फेसिंग कैमरा से एचडीआर में 1080p 30 FPS पे शूट हो रही है। तो ऐसा शूट होता है फ्रंट फेसिंग कैमरा से।
तो जैसा आपने देखा भाई, कैमरा इसका स्ट्रॉन्ग शूट नहीं है, लेकिन खराब भी नहीं है, एवरेज कैमरा है, मैं ऐसा डेफिनेटली बोलूंगा। बाकी कैमरास के बाद अगर आगे बढ़ूं मैं परफॉर्मेंस की तरफ, तो भाई यहाँ पर मैं काफी ज्यादा इंप्रेस हुआ हूँ। भाई जब से मैं यूज कर रहा हूँ इतना मस्त चलता ना, अभी देखो देखो एनिमेशन देखो, अभी देखो कैसा एनिमेट होके वो ऐप खुला और एकदम फास्ट, एकदम मस्त। उसका जो 120 हर्ट्ज पे मैंने रखा है एकदम फुल 120 हर्ट्ज पे चलता है and it feels very nice, very amazing, very fast and fluid. तो मेरे को काफी अच्छा लगा। हर जगह भाई 120 हर्ट्ज अच्छे चलता है, बस वही यूट्यूब पे वो 120 हर्ट्ज नीचे गिर जाता है, लेकिन उसके अलावा भाई 120 हर्ट्ज एकदम स्मूथ चल रहा है सारी चीजें। तो मेरे को काफी अच्छी लगी भाई सारी चीजें इसकी, मतलब performance day to day task में कोई भी ऐप ओपन करना हुआ, क्लोज करना हुआ, उसमें भाई काफी रफ्तार है। आपको ऐसा फील होगा कि भाई हाँ आप एक अच्छा फोन यूज कर रहे हो, कहीं पे लैगीनेस जिटरनेस फील नहीं हुआ, जो मुझे काफी अच्छी चीज लगी। बाकी ये जो फोन है फिलहाल आप लोग जैसे अगर देख पा रहे हो तो ये एंड्रॉइड 12 पे रन कर रहा है। एंड्रॉइड 13 का भी अपडेट मोस्ट प्रोबेबली इसके ऊपर आएगा। XOS के ऊपर है, तो ये जो सॉफ्टवेयर है ये इसका मतलब आ, मतलब थोड़ा सा पुराना है, मतलब पुराना नहीं बोलूंगा, थोड़ा सा अलग है बेसिकली। तो जिसको पसंद आता है XOS उसके लिए मस्त है, लेकिन पर्सनली मुझे थोड़ा सा और क्लीन चाहिए। कुछ कुछ एप्लीकेशन यहाँ पर फालतू के एप्लीकेशन नहीं है, एड्स नहीं है जो मेरे को काफी अच्छी चीज लगी। फालतू की नोटिफिकेशन भी मैंने नहीं ज्यादा देखी, जो मेरे को काफी अच्छा लगा। मतलब बेसिक चीज अच्छी है, लेकिन जो ओवरऑल सॉफ्टवेयर ऑप्टिमाइजेशन ऑप्टिमाइजेशन मतलब जो थोड़ा सा क्लीन करने की जरूरत है ना विजुअली, वो इंपॉर्टेंट अभी मेरे को यहाँ पर लगता है। ये कंट्रोल सेंटर की तो मतलब क्या ही जरूरत है, कंट्रोल सेंटर दे रहे हो तो मेरे को ऑप्शन भी दो कंट्रोल सेंटर बंद करने का। बहुत सारी चीजें हैं जो मेरे को यहाँ पर कंट्रोल करने का ऑप्शन देखने को मिल रहा है। बाकी फीचर्स तो भाई दबा के इसके अंदर है, मतलब इतने सारे फीचर्स है ना कि आप परेशान हो जाओगे फीचर्स यूज कर करके, इतने सारे फीचर्स है जो मुझे काफी अच्छे लगे। पर्सनलाइजेशन में जाओगे आप तो आपको थीम्स मिल जाएंगे, लाइव वॉलपेपर है, उसके बाद माई DIY में जाओगे तो आपको मल्टीपल DIY करने का ऑप्शन मिलेगा, माई फॉन्ट है, फॉन्ट आप चेंज कर सकते हो अपना, और मतलब मल्टीपल चीजें हैं भाई। डेस्कटॉप सेटिंग में आप अपने डेस्कटॉप की सारी चीजें चेंज कर सकते हो, तो अच्छी चीजें हैं। मतलब आप दुनिया भर के फीचर्स मिलते हैं आपको, व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल करने का फीचर मिलता है जो उसके अंदर भी आप ब्यूटी मोड ऑन कर सकते हो, <laughs> तो वो सारी फीचर मतलब आपको देखने को मिलता है। काफी next level feature packed software है, लेकिन वही है कि भाई थोड़ा सा स्मूथ होना चाहिए। स्मूथ एज इन थोड़ा सा जो यूआई है वो थोड़ा सा और न्यूनेस आना चाहिए इसके अंदर, थोड़ा सा स्टॉकिश टाइप का होता तो अच्छा रहता। ये थोड़ा सा अभी भी चाइल्डिश टाइप का मैं बोलूंगा, ऐसा थोड़ा सा मतलब मेरे को ऐसा फील होता है टू बी ऑनेस्ट, मतलब प्रोफेशनल फील नहीं होता है। This is a perfect word, it does not feel professional. थोड़ा सा किडिश, थोड़ा सा मतलब वही टाइप का वाइब आता है जो पहले कलर ओएस या फिर फनटच ओएस में पहले कैसा आता था, एकदम थोड़ा सा किडिश टाइप का, थोड़ा सा सोफिस्टिकेशन बढ़ जाएगा तो फिर मजा आएगा। इसके बेंचमार्क्स काफी अमेजिंग है। अगर मैं आपको दिखाऊं, देखो यहाँ पर देखो ये गीक बेंच है, काफी तगड़ा स्कोर। उसके बाद भाई यूएफएस स्टोरेज का मैंने टेस्ट किया था तो राइट स्पीड थोड़ी कम है, लेकिन रीड स्पीड काफी अच्छी है। एन टू टू में स्कोर देखो गाइस, क्या जबरदस्त स्कोर है, पांच लाख का स्कोर किया है। उसके बाद मैंने पंद्रह मिनट तक सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट किया, पूरा ग्रीन है बार, नाइनटी वन परसेंट की सीपीयू थ्रॉटलिंग है, मतलब बिल्कुल थ्रॉटलिंग ना के बराबर है। लेकिन सबसे बड़ी बात इसका जो एवरेज स्कोर है टू लाख टेन थाउजेंड है, जो काफी क्रेजी है भाई, तो मतलब काफी जबरदस्त है इस मामले में। बाकी आप गेमिंग भी देख लेते हैं। देखो गाइस आपको मीडियम हाई की भी सेटिंग मिलती है, हाई पे आप वेरी हाई पे रख सकते हो, लेकिन मेरे को मैक्स फ्रेम रेट चाहिए तो मैं मैक्स पे रख देता हूँ। ओके सिक्सटी एफपीएस चल रहा है यहाँ पर।
Hostiles have captured the hardpoint. UAV recon standing by. UAV recon is standing by. Targets in sight! Hardpoint locked down. Predator missile on standby. Hardpoint contested. Enemy contact! Contact with enemy! Enemy in sight. Target down.
So guys जैसे आपने देखा ये था गेम प्ले एंड फोन गर्म भी नहीं हुआ। 60 FPS के आसपास का कांस्टेंट मेरे को गेम प्ले मिला है। मतलब कॉल ऑफ ड्यूटी जैसा गेम अच्छे सेटिंग में आपको मतलब 60 FPS के आसपास चला दे रहा है, जो कि काफी अच्छी चीज है। सो ओवरऑल परफॉर्मेंस में मेरे को काफी अच्छा लगा भाई। ये प्राइस में definitely one of the best performing phone है ये वाला, तो मेरे को काफी सही लगा उस मामले में। अब देखो ये फोन के अंदर एमोलेड डिस्प्ले नहीं है तो स्टीरियो स्पीकर तो होना ही चाहिए था, वो चीज यहाँ पर मिसिंग लग रही है मेरे को। लेकिन जो प्राइस है वो प्राइस के हिसाब से मैं बोलूंगा उतना कॉम्प्रोमाइज ठीक है, क्योंकि देखो आपको ये फोन, अब मैं प्राइस बता देता हूँ, ये फोन आपको बीस हजार रुपए में मिल रहा है। बीस हजार रुपए में आपको डायमेंसिटी 1080 चिपसेट देखने को मिल रही है, जो थर्टी थाउजेंड के रेंज में आता है। मतलब यूजुअली twenty five to thirty thousand के रेंज में ये वाला चिपसेट देखने को मिलता है, डायमेंसिटी 1080। उसके साथ में आपको पांच हजार एम एच बैटरी देखने को मिल रहा है, 33 वॉट की फास्ट चार्जिंग देखने को मिल रही है, बाकी ये प्रीमियम डिजाइन देखने को मिल रहा है and two fifty six G B storage with eight G B RAM. तो भाई ओवरऑल अगर देखूँ तो काफी दमदार पैकेज निकल के आ रहा है यहाँ पर। हार्डवेयर वाइज बहुत स्ट्रॉन्ग है, फोन जबरदस्त लग रहा है। सो या मेरे को तो काफी काफी दमदार लगा गाइस। आप लोग डेफिनेटली एक बार चेकआउट कर सकते हो अगर आप लोग बीस हजार रुपए में फोन देख रहे हो तो। सो बाकी इतना ही था इस वीडियो में। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। And thank you so much for watching this video guys. Bye.